जैन्द एवर्वान, I am CSM Sonal Varma and आज हमने पढ़ा है parts of rifle और rifle है 7.62 mm SLR, SLR की full form होती है self-loading rifle, इसे ये एक semi-automatic rifle है, आप हम इसके parts रहते हैं, सबसे नीचे से start होता है butt plate, इस पे दो screw होते हैं, इन्हें बोलता है butt screw, अगर आप ये वाला part देख रहे होंगे, तो ये खुल ज जाता है, जिसके अंदर चिंदी डाली जाती है, oil डाला जाता है, जिससे सफाई होती है, ये है butt, ये है back sling कड़ी, rare side tip, ये हमारा पूरा है rare side, ये है हमारा piston grip, जहां से हम लोग rifle को पकड़ते हैं, ये वाला आजाता है trigger guard, अंदर है trigger, trigger guard का ये use होता है कि वो trigger कभी भी गल ये है हमारी magazine, यहां पे है, ये जो ये पाठ हिल रहा है, ये वाला, इसको बोलते है magazine catch, ये magazine पकड़ने में help करता है, ये है carrying handle, इसको अगर हम थोड़े से distance पे जा रहे हैं, तो हम ऐसे दर के पकड़ सकते हैं, पर अगर हम जादा distance पे travel कर रहे हैं, तो एक होती है front sling कड़ और एक होती है back sling डड़ी, जिसमें हम एक पटा बानके हम लोग दूर तक travel कर सकते हैं, इसके अंदर होता है gas chamber, क्योंकि जो 7.62 SLR है, ये एक gas operation से चलने वाली rifle है, यहां से लेकर, gas chamber से लेकर ये पूरा हमारा barrel में count होता है, जो ये वाला part है, इसको हम बोलते है upper hand grip, जो य ये वाला part है, ये जो tip दिख रही है, इसे हम बोलते है front side tip, ये दोनों जो दिख रहे है, ये है front brackets, जो इस tip को protect करते है, यहां पर protector भी आता है, इस पूरे को हम बोलते है front foresight, ये जो आपको दिख रहा है, ये वाला, ये है gas plug, gas plug के अंदर आता है piston head, और आता है recoil spring, जो पीछता है, जो recall spring होता है, वो पीछे को फेकता है इस gun को, और फिर वो दूसरा जो round है, उसे पकड़ के आगे को फेकने में help करता है, ये जो ये है, ये जो आपको यहाँ पर तीन खाने दिख रहे है, इसे बोलते है flash eliminator, यहां से क्या होता है, जो bullet है वो fire होती है, अगर आ होता है S, जो की होता है safe, और एक होता है R, जो की होता है repeat, तो ये थे 7.62 rifle के SLR के हिस्स से पुर्जो के नाप,